दोस्तों कि आपको पता है कि पूरी दुनिया में उगाय गए चावलों का 90% तो केवल एशिया में ही उप्योग कर लिया जाता है। कि आपको ये पता है कि 18 फरवरी 1979 को 30 मिनट के लिए साहरा रिगिस्तान में बर्फबारी हुई थी। कि आपको ये पता है कि इनसानी दिमाग कभी भी खाने, खुबसूरत चेहरे और खत्रे को पहचानने में देरी नहीं करता। दोस्तों कि आपको ये पता है कि हर रोज करीब 60 टन ब्रहमांड के धूल अंतरिक्ष से पृत्वी पर गिरते हैं इस धर्ती पर मौझूद प्रत्यक सांस लेने वाला जिव इस दूहूल को सांस लेते समय अपने अंदर खीशता है जो कभी किसी तारे या ग्रह का हिस्सा रहा होगा दोस्तों कि आपको पता है कि 5 करोड लोगों तक पहुँचने के लिए रेडियो को 38 साल, टीवी को 13 साल और इंटरनेट को सिर्फ 4 साल लगे हैं तो दोस्तों इंटरनेट के नाम पे इस फैक्ट को एक लाइक ज़रूर करें दोस्तों कि आपको ये पता है कि भारत के प्रभाकर रागवन को गूगल सर्च का नया हेट बनाया गया है रागवन ने अपनी ग्रेजुएशन IIT मतराज से पूरी की है और साथ ही University of California बकरले से Electrical Engineer और Computer Science में PhD की है तो दोस्तों प्रभाकर रागवन जी के नाम पे इस फैक्ट को एक लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों कि आपको ये पता है कि गूगल का पूरा नाम Global Organization of Oriented Group Language of Earth है गूगल एक वेब साइट है जो कि सर्च इंजन के बेसिस पे काम करता है गूगल दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है दोस्तों कि आपको ये पता है कि Mobile Sim का पूरा नाम Subscriber Identity Module अथवा Subscriber Identification Module है हिंदी में इसका पूरा नाम ग्रहक पहचान Module है हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको ये जानकारी कैसी लगी दोस्तों ये फैक्ट एक बहुत ही दिल दहला देने वला फैक्ट है कि भारत देश के पास इतना अनाज है कि अगर पूरी दुनिया भूखी मर रही हो तो भी हम 6 महने तक पूरी दुनिया को खाना खिला सकते हैं लेकिन फिर भी भारत में कई लोग खाना नहीं मिलने के करण भूखे सो जाते हैं दोस्तों महराणा प्रताप और उनके घोडे चेतक के लिए एक लाइक जरूर करें क्या आपको ये पता है कि महराणा प्रताप के घोडे चेतक का हल्दी गाटी में मंदिर है दोस्तो जापान की दूसरी और भारत की सबसे बड़ी कार निर्माता कमपनी सुजुकी जो देश में मारूती उद्योग के साथ मिलकर वाहनों को पेश करती है इसकी स्थापना जापान के एक छोटे से गाउं में सन 1920 में की गई थी सुजुकी की इस सापना मीची और सुजुकी ने की थी जो वास्तविक रूप से एक लूम का व्यापार करते थे दोस्तो क्या आपको पता है कि मृत महिलाएं जन्म दे सकती हैं इसे कौफिन बर्थ के नाम से जाना जाता है दोस्तो वैसे तो एपल कमपनी दुनिया की सबसे प्रसिद्ध कमपनी में से एक है जिसका काम एपल का फोन बनाना है लेकिन दोस्तो आपको ये जानके बहुत हैरानी होगी कि एपल का पहला आइफोन एपल कमपनी ने नहीं बलकि सिसको ने बनाया था दोस्तों ये फैक्ट पसंद आया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो में एक लाइक जरूर करें क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है